तो दोस्तों YouTube का एक और इम्पोर्टेंट Update आ चुका है और इस बार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट Update है। जिन लोगों का चैनल ऑलरेडी Monetization हो चुका है उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, और अगर आपका चैनल अभी तक Monetization नहीं हुआ है तो आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो Update आया है ये है watch time से रिलेटेड। और हो सकता है कि आपने Youtube पर इसके बारे में कोई वीडियो देख ली हो और उस वीडियो को देखने के बाद आप कंफ्यूज हो गए हों, लेकिन दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आप एंड तक ये वाली वीडियो देख लेंगे तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके माइंड में इस Update से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और आपको एक एक बात समझ में आएगी कि ये Update मतलब क्या कहता है। तो दोस्तों आप वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर दीजिएगा। कोई भी आपका क्वेश्चन हो Instagram आईडी पर आप पूछ सकते हैं, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों अभी तक Youtube का रूल था कि आपका चैनल तभी Monetization होगा जब आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर होंगे और आपके चैनल का watch time 4000 घंटे होगा और आप Youtube की सभी पॉलिसी को फॉलो करते हो तो आपके चैनल का Monetization ऑन हो जाता है। बट दोस्तों अभी Youtube ने ये जो 4000 घंटे का watch time वाला जो रूल है इसमें थोड़ा सा चेंज कर दिया है। अब उस चेंज को आप समझिए। Youtube ने कहा है कि जो Youtube शॉर्ट का watch time है वो काउंट नहीं होगा। हालांकि ये बात पहले भी Youtube कह चुका है, अब दोबारा फिर से Youtube कह रहा है कि Youtube शॉर्ट की जो वीडियोस है, जो आप शॉर्ट पे वीडियो बनाते हैं उसका watch time काउंट नहीं होगा, क्योंकि उन वीडियो पे बहुत ज़्यादा ज़्यादा व्यूज़ आ जाते हैं तो उनका जो watch time है वो Youtube काउंट नहीं करेगा। दूसरा चीज़ Youtube ने कहा है कि अगर आप अपने चैनल की स्टोरी टैब में किसी वीडियो का लिंक पेस्ट करेंगे या किसी दूसरे चैनल की स्टोरी टैब में अपने वीडियो का लिंक पेस्ट करवाएंगे और वहां से आपकी वीडियो पे ट्रैफिक आता है, तो जो स्टोरी टैब से उस लिंक के जरिए आपकी वीडियो पे व्यूज आया है उसका कोई भी watch time काउंट नहीं होगा। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट Update है जिन लोगों का चैनल अभी तक Monetization नहीं है और जिनका चैनल ऑलरेडी Monetization है उनके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि वो एक चैनल के जरिए दूसरे चैनल को प्रमोट कर लेते हैं स्टोरी टैब में लिंक डाल डाल के।
तो दोस्तों अगर आप अपनी स्टोरी टैब में कोई भी लिंक डालेंगे वीडियो का और वहां से कोई भी ट्रैफिक आएगा तो उसका watch time आपको नहीं मिलेगा, चाहे आपके चैनल की स्टोरी टैब से आए चाहे किसी दूसरे चैनल की स्टोरी टैब से आए। तो ये एक थोड़ा सा रूल चेंज किया गया है Youtube के द्वारा। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। कोई भी आपका डाउट अगर रह गया हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को शेयर कर देना। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for.